अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज हम डिस्कस करेंगे mechanism of infection and inflammation को हम डिटेल से पढ़ेंगे। Mechanism of infection और inflammation के इस यूनिट में हम infection disease की स्टेजेस को डिस्कस करेंगे, systemic manifestation of infection disease को डिस्कस करेंगे, पर्पस ऑफ inflammation और इसके अलावा physiological mechanism involve in inflammation, cardinal sign of inflammation, haemodynamic and cellular phases of inflammatory response और लास्ट में हम क्रॉनिक और एक्यूट inflammation के दरमियान डिफरेंट को समझेंगे। तो आइए इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। इस यूनिट को पढ़ने के लिए हमें बुनियादी नॉलेज होना चाहिए और उससे हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कुछ टर्मिनोलॉजीज़ हैं जिसमें सबसे पहले होस्ट शामिल है। तो होस्ट क्या होता है? होस्ट कोई भी ऑर्गेनिजम्स जिसके अंदर bacteria या वायरसेस कोई भी infection कॉज करे उसे हम होस्ट कहते हैं, जबकि वो bacteria और वायरसेस उस ऑर्गेनिज्म के लिए गेस्ट होता है। इसके बाद सेकंड कॉलोनाइजेशन। कॉलोनाइजेशन कहते हैं microorganism का होस्ट के अंदर मौजूद होना और वहाँ होस्ट के अंदर अपने तादाद को ग्रो यानी कि अपने ग्रोथ को बढ़ाना, मल्टीप्लाई करना। लेकिन इसमें जो होस्ट होगा, होस्ट के अंदर किसी किस्म का कोई सिम्टम अपीयर नहीं होगा। Bacteria और वायरसेस के इस अमल को हम कॉलोनाइजेशन कहते हैं। इसके बाद माइक्रोफ्लोरा है। माइक्रोफ्लोरा, माइक्रो कहते हैं स्मॉलेस्ट को और फ्लोरा कहते हैं ऑर्गेनिजम्स को, लिविंग ऑर्गेनिजम्स को। सो स्मॉलेस्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे कि bacteria और वायरस, इसको हम माइक्रोफ्लोरा कहते हैं। वायरुलेंस की बात करें तो वायरुलेंस वायरस या bacteria की वो सलाहियत जिसमें होस्ट के अंदर infection कॉज हो जाए, इसे हम वायरुलेंस कहते हैं। Pathogen हर वो ऑर्गेनिजम्स जो होस्ट के अंदर infection कॉज करे, डिजीज़ पैदा करे, इसे हम pathogen कहते हैं और हर bacteria, viruses, parasites, protozoa pathogen कहलाते हैं। सेप्रोफाइट एक किस्म का मोड ऑफ न्यूट्रिशन है bacteria का, जिसमें bacteria मिट्टी में, इसके अलावा जो डस्ट पार्टिकल्स वगैरह पाए जाते हैं और डेड ऑर्गेनिक मटेरियल पाए जाते हैं, उसको जो है अपने फूड के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। और उस डेड ऑर्गेनिक मटेरियल्स जो जैसे कि कुछ डेड ऑर्गेनिक मटेरियल होते हैं, उस मटेरियल को अपने खुराक के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और इस किस्म के bacteria को हम सेप्रोफाइटिक bacteria कहते हैं। Mutualism की बात करें तो mutualism दो तरफा फ़ायदे की बात हो रही है। यहाँ पे कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जो होस्ट के अंदर पाए जाते हैं, होस्ट को किसी किस्म का नुकसान नहीं फराहम करते, होस्ट को नुकसान नहीं पहुंचाते, बल्कि होस्ट से भी फ़ायदा लेते हैं और इसके अलावा ये होस्ट से फ़ायदा लेते हैं और होस्ट को भी फ़ायदा देते हैं। इसकी मिसाल ह्यूमन बीइंग की बात करें, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर एक bacteria है और उसका नाम ई कोलाई है। वो ई कोलाई bacteria लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर फीसिस को अपने फूड के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और इसके अलावा जो हमें बदले में विटामिन के की प्रोडक्शन करते हैं। इस अमल को हम mutualism कहते हैं। parasites एक किस्म का तुफैलिए होते हैं जो बाहर से भी डिजीज़ कॉज करते हैं, बाहर से भी नुकसान प्रोवाइड करते हैं और अंदर से भी। जो बाहर से पैरासाइटिक एक्शन होता है, यानी कि बाहर से जो नुकसान प्रोवाइड किया जाता है, जैसे कि स्किन हो गया, इसे हम एक्टो parasites कहते हैं। और वो parasites जो इंटरनली, जैसे कि कीड़े हो गए, इंटरनली हमारे बॉडी के अंदर हार्मफुल कंडीशन, हार्मफुल इन्वायरमेंट पैदा करते हैं, उसे हम इंडो parasites कहते हैं। तो parasites जो हैं ये ऑर्गेनिजम्स के ऊपर यानी कि होस्ट के ऊपर डिपेंडेंट होता है। इन्फेक्शंस की बात करें, bacteria की इन्वेजन और multiplication ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ bacteria की हो, वायरसेस की भी हो, वो हमारे बॉडी के अंदर आते हैं, अपनी तादाद को बढ़ाते हैं, कोलोनाइजेशन होती है, उसके बाद उसकी अपनी इंक्यूबेशंस होती है और उसके बाद जो है हमारे बॉडी के अंदर सिम्टम्स अपीयर होते हैं, अलामात ज़ाहिर होते हैं और इस अमल को हम infection कहते हैं। infection जो है अनडिज़ायरेबल कंडीशन होता है जो हमारे बॉडी के अंदर डेवलप होता है। infection एजेंट की बात करें तो infection एजेंट में वो एजेंट शामिल होते हैं जिसकी वजह से हमारे बॉडी के अंदर infection पैदा होते हैं, जिसे हम पैथोजेनिक वायरसेस हो गए, parasites, bacteria, फंजाई, प्रोटोजोआ और इस तरह के और भी बहुत सारे pathogens शामिल हैं जो हमारे बॉडी के अंदर infection कॉज करते हैं और इन्हें हम कलेक्टिवली इन्फेक्शियस एजेंट कहते हैं। stages की बात करें जिसमें infection disease डेवलप हो जाती हैं तो इसमें सबसे पहले कॉन्टैक्ट विद pathogens, pathogen के साथ कॉन्टैक्ट शामिल है, यानी कि होस्ट और जो pathogen होता है उसके दरमियान सबसे पहले कॉन्टैक्ट होगा। सेकंड पे कोलोनाइजेशन होगी, जब वो bacteria या वायरसेस होस्ट के अंदर यानी कि ह्यूमन बॉडी के अंदर आएगा तो अपनी तादाद को रिपीटली ग्रो करेंगे। इस अमल को कोलोनाइजेशन कहते हैं और कोलोनाइजेशन में जो है सिम्टम्स अपीयर नहीं होते, हम आगे डिस्कस करेंगे। इसके बाद incubation पीरियड है, prodromal symptoms, invasive period, decline of infection और convalescence, आगे इसको हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम mechanism of infection को पढ़ेंगे कि mechanism infection के मैकेनिज़म्स क्या होते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे मैकेनिज़म्स हैं। सबसे पहले पोर्टल ऑफ एंट्री शामिल है। पोर्टल ऑफ एंट्री यानी कि microorganisms किस तरह होस्ट के अंदर इंटर हो जाते हैं, तो इसमें स्किन शामिल है, इसके अलावा नेक्स और पंक्चर यानी कि प्रिकशुदा वो जगह जहाँ पर चोट लगी हो वहाँ से भी पोर्टल ऑफ एंट्री हो सकती है microorganisms की। इसके अलावा फूड, खाने पीने की अशिया और इसके अलावा रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट यानी कि नाक के ज़रिए, ओरल कैविटी के ज़रिए और इसके अलावा जो यूरोजेनिटल ट्रैक्ट है जिसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन शामिल हैं, इसके ज़रिए भी microorganisms की एंट्री हो सकती है और इस अमल को हम पोर्टल ऑफ एंट्री कहते हैं। ससेप्टेबल वो ससेप्टेबल होस्ट वो होस्ट होता है जिसकी इम्यून सिस्टम वीक होती है और microorganisms जो है डायरेक्टली उसके ऊपर अटैक करते हैं, ऐसे होस्ट को हम ससेप्टेबल होस्ट कहते हैं। इन्फेक्शंस एजेंट की बात करें, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया, bacteria, viruses, parasites, ये सारे इन्फेक्शस एजेंट होते हैं। रिजर्वायर किसे कहते हैं? रिजर्वायर वो जगह जहाँ पर microorganisms पाए जाते हैं, चाहे वो दरवाज़ा हो, चाहे वो पेंसिल, बुक, फर्श, इसके अलावा कोई भी इन्वायरमेंट हो जहाँ पर microorganisms मौजूद हो, पानी, टेबल, ये तमाम चीज़ें रिजर्वायर कहलाते हैं। Portal of exit, portal of exit वो रास्ता होता है जहाँ से microorganism body से आउट हो जाते हैं। इसमें microorganisms जो हैं यानी कि नोज से भी आउट होते हैं, इसके अलावा माउथ के ज़रिए भी आउट होते हैं। मोड ऑफ ट्रांसमिशन की बात करें तो मोड ऑफ ट्रांसमिशन bacteria यानी कि ये जो infection होता है या जो bacteria होते हैं ये एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिजम्स में किस तरह ट्रांसमिट होते हैं, इसे हम मोड ऑफ ट्रांसमिशन कहते हैं। तो हाथों के ज़रिए, इसके अलावा जो स्नीजिंग और कफिंग यानी कि छींकना और खांसी के ज़रिए भी कुछ infection ऐसे होते हैं कि वो स्प्रेड हो जाते हैं और इस अमल को हम मोड ऑफ ट्रांसमिशन कहते हैं। तो मोड ऑफ ट्रांसमिशन में दो ट्रांसमिशन शामिल है, एक है डायरेक्ट ट्रांसमिशन और एक है इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन। डायरेक्ट ट्रांसमिशन की बात करें तो सबसे पहले इसमें डायरेक्ट कॉन्टैक्ट शामिल है। डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से मुराद कोई भी जो ससेप्टेबल होस्ट होता है या जो कैरियर होता है जिसके अंदर infection होती है उसके साथ रूबरू कॉन्टैक्ट होना, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट हो जाना, इसमें बहुत सारे कंडीशंस शामिल हैं। इसके अलावा ड्रॉपलेट स्प्रेड, ड्रॉपलेट स्प्रेड का मतलब जैसे कि मैंने आपको खांसी वगैरह के बारे में बताया कि छींकना और खांसी में भी जो ड्रॉप होते हैं रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट के वो हवा में शामिल हो जाते हैं और या जब करीब होते हैं कैरियर के पास हम तो उसके ड्रॉप हमारे रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट के अंदर दाखिल हो सकते हैं और इससे डायरेक्टली हम ससेप्टेबल होस्ट बन सकते हैं या डायरेक्टली ट्रांसमिशन हो सकती है डिजीज़ की। इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन में सबसे पहले एयरबोर्न यानी कि हवा के अंदर जो इन्फेक्शंस एजेंट पाए जाते हैं वो हवा के ज़रिए हमारे body के अंदर हमारे रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट के ज़रिए आएंगे, इसे हम एयरबोर्न डिजीज़ कहते हैं। सेकेंड जो है व्हीकल बोर्न है, व्हीकल बोर्न डिजीज़ वो डिजीज़ है जो फूड, वाटर और खाने पीने की अशिया से लगती है, वो हमारे body के अंदर जाती है और उसके बाद हमें डिजीज़ कॉज होती है। वेक्टर बोर्न में यहाँ पर वेक्टर बोर्न वो किस्म की डिजीज़ है जिसमें कोई एनिमल शामिल हो, यानी कि वो एनिमल खुद कैरियर होता है, वो एनिमल आके हमें काटता है और उसके बाद उस एनिमल के ज़रिए वो एनिमल वेक्टर के तौर पे काम करते हैं, उस एनिमल के ज़रिए हमारे body के अंदर infection कॉज हो जाती है, तो इसे हम वेक्टर बोर्न कहते हैं और ये इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन है।
तो जैसे कि मैंने आपको डायरेक्ट ट्रांसमिशन के बारे में बताया, तो डायरेक्ट ट्रांसमिशन वो ट्रांसमिशन है कि जब भी किसी भी जो कैरियर होता है किसी भी infection डिजीज़ का, उसके साथ रूबरू मुलाकात या रूबरू खाना पीना, इसके नतीजे में या मिलना, जो सेक्सुअलिटी होती है यानी कि सेक्सुअल कॉन्टैक्ट हो गया, इसके ज़रिए भी डायरेक्ट ट्रांसमिशन होती है। और इसमें कुछ डिजीज़ शामिल है, कुछ infection शामिल है, जैसे कि एड्स, सिफिलिस, गोनोरिया और इसके अलावा कॉमन कोल्ड, ये डायरेक्ट ट्रांसमिशन की एग्जांपल्स है। इनडायरेक्ट में तीन किस्म के हैं, जैसे कि व्हीकल बोर्न, वेक्टर बोर्न और एयर बोर्न, आपको शुरू में बताया। इसकी मिसाल ट्यूबरक्लोसिस, इन्फ्लुएंजा, मलेरिया, मलेरिया जो ये व्हीकल बोर्न की एग्जांपल है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन भी जो है ये इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन भी हो सकता है और डायरेक्ट ट्रांसमिशन भी हो सकता है। कोलोनाइजेशन जी, तो यहाँ पर हम बात करेंगे stages of infection disease की। शुरू में मैंने आपको जो पहला स्टेज था वो कॉन्टैक्ट है कि किस तरह कॉन्टैक्ट होता है। इसके बाद जो सेकंड है, सेकंड कोलोनाइजेशन है। कोलोनाइजेशन किसे कहते हैं? कोलोनाइजेशन bacteria body के अंदर आते हैं और बॉडी के अंदर आने के बाद रैपिड उसकी ग्रोथ होती है, multiplication होती है, अपनी तादाद को बढ़ाते हैं। इस अमल को हम कोलोनाइजेशन कहते हैं। Incubation पीरियड जो है ये एसिम्टोमेटिक पीरियड होता है। इसमें इम्यून सिस्टम जो ससेप्टेबल होस्ट होता है उस होस्ट का और microorganisms के दरमियान कोई फाइट नहीं होता, कोई एक्चुअल रिस्पॉन्स शो नहीं होता। और यहाँ पर जो है incubation पीरियड वो पीरियड होता है जिसमें bacteria रेडी होते हैं, मल्टीप्लाई होते हैं, ग्रोथ को बढ़ाते हैं। और मुख्तलिफ़ किस्म के infection के, मुख्तलिफ़ किस्म के bacteria के मुख्तलिफ़ किस्म के incubation पीरियड है। अब जैसे कि साल्मोनीला हो गया, साल्मोनिलोसिस बारह से छत्तीस घंटे रिक्वायर होते हैं इसके incubation होने के लिए। और इसके अलावा हेपेटाइटिस बी में पचास से एक सौ अस्सी दिन शामिल हैं और इसके अलावा एड्स में सालों तक लग जाते हैं। तो ये ड्यूरेशन जो है ये मुख्तलिफ़ किस्म के फैक्टर से इन्फ्लुएंस हो सकता है और जिसमें हेल्थ शामिल है, होस्ट की हेल्थ, इसके अलावा पोर्टल ऑफ एंट्री और वो infection यानी कि infection dose of the pathogens, जो डोज यानी कि सिमिलरली सिंपल आपको बताऊंगा कि incubation पीरियड वो पीरियड होते हैं जब bacteria या viruses अपने आप को तैयार करते हैं और इस पीरियड के दौरान किसी किस्म का कोई सिम्टम अपीयर नहीं होता। फोर्थ पे prodromal सिम्टम्स है। Prodromal सिम्टम्स इनिशियल सिम्टम्स होता है जब incubation पीरियड ख़त्म हो जाती है तो prodromal सिम्टम्स यानी कि incubation पीरियड के बाद bacteria जो है इम्यून सिस्टम के साथ फाइट करना शुरू कर देते हैं और होस्ट का इम्यून सिस्टम जो है हाइपोथैलेमस जो है टेम्परेचर रिलीज़ करता है उस बॉडी उस microorganism को किल करने के लिए। तो फर्स्ट अटैम्प्ट जो इम्यून सिस्टम का होता है वो हाई टेम्परेचर होता है और इसे हम prodromal सिम्टम कहते हैं। Prodromal सिम्टम्स में bacteria का जो होस्ट का टेम्परेचर इंक्रीज़ हो जाएगा। फिफ्थ पर इन्वेसिव पीरियड है। इन्वेसिव पीरियड इन्वेसिव पीरियड में जो है सिम्टम्स जो हैं ये इंक्रीज़ होंगे, इसमें फीवर शामिल है, inflammation, स्वेलिंग, टिश्यू डैमेज और इसके अलावा जो infection है वो किसी दूसरी जगह भी स्प्रेड हो सकता है। Decline of infection की बात करें तो pathogens के जो नंबर होते हैं, जो bacteria और viruses होते हैं वो डिक्रीज़ हो जाते हैं और साइन और सिम्टम्स जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। सातवें नंबर पर जो है convalescence है। Convalescence से मुराद रिकवरी है, यानी कि जो एलिमिनेशंस होती हैं pathogens की, उससे होस्ट जो है वो सेहतमंद हो जाता है और जो डैमेज टिश्यूज़ होते हैं infection की सूरत में वो रिपेयर हो जाते हैं। इसके बाद रेजोल्यूशन यानी कि कन्वलेसेंस शिफा को कहते हैं। तो यहाँ पर इसका ग्राफ मौजूद है, incubation period, prodromal period, period of illness, period of decline, period of convalescence, यानी कि ये मुकम्मल पीरियड्स हैं infection डिजीज़ के जो ग्राफ की फॉर्म में मौजूद हैं। इसके बाद हम पैटर्न ऑफ infection की बात करेंगे, infection के कितने पैटर्न्स होते हैं। तो सबसे पहले लोकलाइज्ड infection है और लोकलाइज्ड infection जो है स्पेसिफिक लोकल पॉइंट पर पाया जाता है, जैसे कि इसमें फिंगर्स के ऊपर एब्सेस वगैरह हो गए, ईयर के ऊपर, नोज़ के ऊपर, ये लोकलाइज्ड infection हैं। इसके बाद जो है सिस्टमिक infection, सिस्टमिक infection वो infection जो पूरे सिस्टम को डैमेज कर देती हैं, पूरे सिस्टम के अंदर फैल जाती हैं, और जिसके इन्फ्लुएंजा की यहाँ पे मिसाल है और इसके ज़रिए रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिस्टम, जो रिस्पायरेटरी सिस्टम होता है वो मुतासर होता है। फोकल infection जो है, जब infection एजेंट जो है टूट जाता है, लोकल infection यानी कि एक किस्म का लोकल infection, जो फोकल infection है वो लोकल infection की ही टाइप से, इसके इससे जो microorganisms किसी लोकल पॉइंट पर होते हैं, जब वो pathogens बढ़ जाते हैं तो उसे हम फोकल infection कहते हैं। इसमें आपको डेंटल कैरीज की मिसाल दूंगा। डेंटल कैरीज जो है ये फोकल infection है और ये डेंटल कैरीज से पूरे गम्स यानी कि मसूड़े मुतासर हो जाते हैं। तो लोकलाइज infection और फोकल infection बहुत आर सेम। इसके बाद मिक्स्ड infection की बात करें तो मिक्स्ड infection में मुख्तलिफ़ किस्म के bacteria जो होते हैं एक ही टाइम पे दो मुख्तलिफ़ किस्म के infection कॉज करते हैं, इसे हम मिक्स्ड infection कहते हैं। प्राइमरी infection जो है, प्राइमरी infection इसे हम इब्तदाई infection भी कहते हैं और ये वो infection होता है जिसमें bacteria और viruses डोरमेंट पीरियड पे होता है, यानी कि अपने लाइफ लाइफ साइकिल कंप्लीट करते हैं। इसके बाद सेकेंडरी infection वो infection होता है जो कि मुख्तलिफ़ किस्म के माइक्रोब से होते हैं, इसमें नमूनिया और कोल्ड शामिल है। So primary infection is less dangerous than secondary infection. Acute infection की बात करें, acute infection फ्रेश infection को कहते हैं जो ताज़ा ताज़ा लगा हो, इसमें अपेंडिसाइटिस की मिसाल दी है। क्रॉनिक infection वो infection होता है जो सालों साल तक रहता है, महीनों तक रहता है, इसमें ह्यूमन इम्यूनो वायरस की मिसाल यहाँ पर दिया है। इसके बाद यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म के माइक्रोब्स पाए जाते हैं, हमारे जीआईटी के माइक्रोब्स, यूरिनरी ट्रैक्ट के माइक्रोब्स, इसके अलावा जो हमारे लिम्फ नोड होते हैं और नेज़ल कैविटी होती है उसके मुख्तलिफ़ किस्म के माइक्रोब्स पाए जाते हैं जो फिगर में विजुअलाइज़ किए हैं। इसके बाद सोर्स की बात करें तो मुख्तलिफ़ किस्म के सोर्स होते हैं microorganisms की, जिसे हम पोर्टल ऑफ एंट्री भी कह सकते हैं या रिजर्वायर भी कह सकते हैं। तो सोर्सेज की बात करें तो सबसे पहले जूनोसिस है। जू कहते हैं एनिमल्स की और नोसिस कहते हैं डेवलपमेंट। तो जूनोसिस में कुछ ऐसे infection होते हैं जो डायरेक्टली हम एनिमल्स के ज़रिए ले लेते हैं और इसमें रेबीज़ की मिसाल है। अब रेबीज़ डॉग है, उसके ओरल कैविटी के अंदर जो सलाइवा होता है उसमें रेबीज़ वायरस होती है। तो इस किस्म के जो infection जो हम डायरेक्टली एनिमल से लेते हैं इसे हम जूनोसिस कहते हैं। और कुछ ऐसे किस्म के infection भी होते हैं जो हॉस्पिटल से डेवलप होते हैं, यानी कि हॉस्पिटल के अंदर।
एक पेशेंट होता है और उसकी ट्रीटमेंट मलेरिया की होती है, लेकिन वो देर तक, हफ्तों तक हॉस्पिटल में एडमिट होता है और उसके नतीजे में वो हॉस्पिटल से उसको कोई और infection कॉज हो जाए। ज़ाहिर सी बात है हॉस्पिटल में डिफरेंट किस्म के पेशेंट होते हैं, तो इस किस्म के infection को हम नोजोकोमियल infection कहते हैं या हॉस्पिटल एक्वायर्ड infection कहते हैं। वायरुलेंस फैक्टर की बात करें कि वायरस या bacteria की कौन सी सलाहियतें होती हैं जो इम्यून सिस्टम पर हावी हो जाती हैं और जिसकी वजह से जो पैथोजेनिसिटी होती है या जो वायरस और bacteria के असरात होते हैं वो बढ़ जाते हैं। तो इसमें सबसे पहले टॉक्सिन्स शामिल है, second adhesion factor, third invasive, evasive और लास्ट में इन्वेसिव फैक्टर्स शामिल है। तो सबसे पहले हम टॉक्सिन्स की बात करें तो टॉक्सिन वो सब्सटेंस है जो डिस्ट्रॉय करते हैं हमारे सेल के फंक्शंस को, यानी कि होस्ट के इम्यून सिस्टम को डिस्टर्ब करते हैं, इसे हम टॉक्सिन्स कहते हैं। और इसके में दो किस्म के टॉक्सिन्स शामिल हैं, एक है एक्सोटॉक्सिन्स। एक्सोटॉक्सिन्स जो है ये प्रोटीन होते हैं और बैक्टीरियल सेल वॉल, यानी कि जब bacteria ग्रो करते हैं तो उसके सेल वॉल से रिलीज़ होते हैं और इसे हम एक्सोटॉक्सिन्स कहते हैं। एक्सोटॉक्सिन जो है ये ख़तरनाक होता है और इससे हमारे बॉडी के अंदर डिसफंक्शनल प्रॉब्लम जो है जनरेट हो जाती है। बेसिकली ये टॉक्सिन्स होता है और ये हमारे इम्यून सिस्टम में चेंजेस डेवलप कर देते हैं। अब इसकी मिसाल जो है डिप्थीरिया शामिल है, इसकी यानी कि ट्यूबरक्लोसिस वगैरह जो ग्राम पॉजिटिव bacteria होते हैं उसके अंदर एक्सोटॉक्सिन्स की प्रोडक्शन होती है। इसके बाद जो है इंडोटॉक्सिन की बात करें तो इंडोटॉक्सिन जो है ये प्रोटीन के नहीं होते हैं, आ, लेकिन ये लिपिड और पॉलीसेकेराइड्स के बने होते हैं, जिसे हम लिपोपॉलीसेकेराइड्स कहते हैं। ये सेल वॉल से सीक्रेट होते हैं, जो ग्राम नेगेटिव bacteria होते हैं वो इंडोटॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन ये भी ख़तरनाक होते हैं। अलबत्ता ग्राम पॉजिटिव के मुकाबले में, एक्सोटॉक्सिन के मुकाबले में इंडोटॉक्सिन जो है ये लेस डेंजरस होते हैं और ये ब्लड के अंदर डिफ्यूज़ हो जाते हैं। इसके अलावा एक्सो एंजाइम्स हैं, कुछ bacteria होते हैं जो हमारे एपिथेलियल टिश्यूज़ को डाइजेस्ट करते हैं और ऐसे एंजाइम्स को हम एक्सो एंजाइम्स कहते हैं। ये एंजाइम जो है सेल के आउटसाइड सरफेस से रिलीज़ होते हैं। इसके बाद यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म के फिगर में शो किया है इंडोटॉक्सिन और एक्सोटॉक्सिन्स के हवाले से। इसके अपने अपने सेल के ऊपर रिसेप्टर्स पाए जाते हैं इंडोटॉक्सिन्स के और एक्सोटॉक्सिन्स के। जबकि अभी हम आगे बात करेंगे एडिशन फैक्टर्स की, तो एडिशन फैक्टर्स में वो फैक्टर्स शामिल है जिसमें bacteria या वायरसेस हमारे सेल पे अटैच हो जाते हैं और कोलोनाइज़ करते हैं, कोलोनाइजेशन करते हैं। ऐसे फैक्टर्स को हम एडिशन फैक्टर्स कहते हैं। इसमें पिलाई शामिल है, फ्लैजिला, फिम्ब्राई और इसके अलावा स्पाइक्स, यानी कि जो वायरस के स्पाइक्स होते हैं जो प्रोटीन से बने होते हैं, ये हमारे सेल के साथ, ओरल कैविटी के साथ, नेज़ल कैविटी के साथ या यूरोजेनिटल कैविटी या यूरोजेनिटल ट्रैक के साथ अटे अटैच हो जाते हैं और हमारे बॉडी के अंदर इंटर हो जाते हैं। तो वायरस की चिपकने की और मूवमेंट करने की सलाहियत को एडहेशन फैक्टर्स कहते हैं। इसमें फिम्ब्राई शामिल है, इसके अलावा स्पाइक्स। अच्छा, इसमें कैप्सूल भी शामिल है। कैप्सूल जो है ये एक्स्ट्रा एडिशनल प्रोटेक्टिव लेयर होता है जो bacteria को यानी कि bacteria को सेव करते हैं होस्ट के इम्यून सिस्टम से।
तो यहाँ पर स्पाइक की भी स्पाइक्स भी मौजूद हैं, कैप्सूल्स, इसके अलावा जो फिम्ब्रिया फ्लैजिला हैं, ये सारे यहाँ पे विजुअलाइज़ किए गए हैं। इसके बाद इवेसिव फैक्टर की बात करें तो इवेसिव फैक्टर्स में जो microorganisms होते हैं, जो bacteria होती है वो मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल रिलीज़ करते हैं ताकि इम्यून सिस्टम के साथ उसकी जो यानी कि इम्यून सिस्टम पर वो हावी हो जाते हैं। इसमें एक्स्ट्रा सेलुलर पॉलीसेक्राइड शामिल हैं। पॉलीसेक्राइड कैप्सूल हो गया, यानी कि bacteria अपने आउटर सरफेस पर कैप्सूल को डेवलप करते हैं और उसके बाद इम्यून सिस्टम जो है उसके ऊपर का यानी कि इम्यून सिस्टम उसको किल करने के लिए टाइम लेता है। और इसके अलावा कुछ ऐसे म्यूकस लेयर होते हैं जो कि डब्ल्यू बी सी जो हमारे इम्यून सेल होते हैं वो उसको इनगल्फ करने में डब्ल्यू बी सी को दुश्वारी होती है। जैसे कि एस ऑरियस हो गया, एस ऑरियस स्टेफिलोकोकस ऑरियस एक bacteria है और वो सरफेस प्रोटीन जो है अपने आउटर स्ट्रक्चर पर यानी कि आउटर सरफेस के ऊपर सरफेस प्रोटीन को बनाते हैं और ये सरफेस प्रोटीन जो है आईजीजी यानी कि जो एंटीबॉडीज़ है इसको इमोबिलाइज करता है, यानी कि एंटीबॉडी इस bacteria को पकड़ने में नाकाम हो जाती है क्योंकि इस bacteria के बाहर सरफेस के ऊपर एक किस्म का प्रोटीन का लेयर मौजूद होता है जिसकी वजह से ये एंटीबॉडी इस bacteria को किल नहीं कर पाती। इसके अलावा और भी बहुत सारे एंजाइम्स प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि कोगुलेज एंजाइम हो गया। ये कोगुलेज एंजाइम्स हमारे ब्लड वेसल्स के अंदर जो फिब्रिनोजिन होता है उसको फिब्रिन में कन्वर्ट करता है और इसके नतीजे में क्लॉट हो जाते हैं, क्लॉट फॉर्मेशन होती है। और जब क्लॉट फॉर्मेशन होगी तो जो फेगोसाइटिक सेल होते हैं, जो इम्यून सिस्टम के जो होस्ट सेल के फेगोसाइटिक होते हैं सेल होते हैं जिसे हम एंटीबॉडीज़ भी कहते हैं, वो एंटीबॉडीज़ जो हैं पहुँचने में नाकाम हो जाते हैं क्योंकि ब्लड वेसल्स के अंदर क्लॉट बनता है। तो इन फैक्टर्स को जो है हम इवेसिव फैक्टर्स कहते हैं। इनवेसिव फैक्टर्स में मुख्तलिफ़ किस्म के एंजाइम्स शामिल हैं और ये एंजाइम्स इम्यून सिस्टम पर हावी होने के लिए ये एंजाइम रिलीज़ होते हैं। इसमें फॉस्फोलाइपेजेस हैं, इलास्टेसिस, कोलेजिनेसिस, प्रोटीज, ये सारे एंजाइम्स शामिल हैं। इसके बाद सिस्टमिक मैनिफेस्टेशन ऑफ infection की बात करें तो सिस्टम इन्फेक्शंस वो सिस्टम यानी कि वो इन्फेक्शंस होता है। infection बेसिकली वो चीज़ें जब bacteria और viruses हमारे body के अंदर आते हैं और अनडिज़ायरेबल कंडीशंस जनरेट करते हैं, इसे हम infection कहते हैं। और इसके जो सिम्टम्स हैं इसमें fever, flushing, nausea, vomiting, pain, इसके अलावा स्वेलिंग, रेडनेस, ये तमाम तर चीज़ें सिस्टमिक इन्फेक्शंस में शामिल होती है। inflammation की बात करें तो inflammation एक डिफेंसिव रिस्पॉन्स होता है, टिश्यू इंजरी के टिश्यू इंजरी के सबब एक डिफेंसिव रिस्पॉन्स होता है जिसमें हमारे जो फेगोसाइटिक सेल्स होते हैं वो पहुंच जाते हैं, ब्लड की सर्कुलेशन इंक्रीज़ हो जाती है और इस इसे हम इन्फ्लामेशंस कहते हैं। अब इन्फ्लामेशंस के पॉजिटिव एजेंट्स बहुत ही ज़्यादा हैं, इसमें हीट शामिल है, टेम्परेचर शामिल है, फिजिकल ट्रामा शामिल है, इसके अलावा microorganisms ग्रोथ शामिल है, viruses शामिल है, इसकी वजह से inflammation होती है। इसकी मिसाल आर्थराइटिस है, हेपेटाइटिस, डर्माटाइटिस, ये सारी चीज़ें inflammation, ये सारे inflammation की एग्जांपल्स हैं। inflammation का मकसद क्या होता है? inflammation का सबसे पहला मकसद to limit the spread of pathogens. Pathogens की स्प्रेड को वो लिमिट करते हैं, कंट्रोल करते हैं, उसको न्यूट्रलाइज करते हैं, उस टॉक्सिन्स को न्यूट्रलाइज करते हैं, बैक्टीरियल एक्टिविटी को न्यूट्रलाइज करते हैं। इसके अलावा जो डेब्रिस होते हैं, जो डैमेज टिश्यूज़ होते हैं उसको रिमूव करते हैं और जो टिश्यूज़ होते हैं वो टिश्यू दोबारा रिपेयर करते हैं। inflammation के कॉजेज़ बहुत ज़्यादा हैं, बर्न्स शामिल है, केमिकल, बाइट, टॉक्सिन्स, इसके अलावा pathogen, necrosis, physical injury, auto immune response, ionization radiation, foreign body, ये सारी चीज़ें inflammation के कॉजेज़ में शामिल है। सो inflammation की टाइप्स की बात करें तो दो किस्म के inflammation होते हैं, एक होता है एक्यूट और एक होता है क्रॉनिक। एक्यूट जो है ये रैपिड रिस्पॉन्स होते हैं हमारे बॉडी का, और जबकि क्रॉनिक जो होता है ये डिलेड रिस्पॉन्स होता है। एक्यूट इमीडिएट, क्रॉनिक डिलेड। इसके अलावा एक्यूट के अंदर जो हमारे डिफेंसिव सेल शामिल होते हैं उसमें न्यूट्रोफिल्स, मोनोसाइट्स और मैक्रोफेजिस शामिल होते हैं, जबकि क्रॉनिक में मोनोसाइट्स, मैक्रोफेजिस, लिम्फोसाइट्स यानी कि प्लाज्मा सेल्स और फिब्रोब्लास्ट इन्वॉल्व होते हैं। एक्यूट जो है वो फ्यू डेज़ में कंप्लीट होता है और क्रॉनिक जो है उसमें महीनों और सालों लगते हैं। यहाँ पर एक्यूट के अंदर हीलिंग होती है, एब्सेस फॉर्मेशन होती है और क्रॉनिक inflammation, जबकि टिश्यू डिस्ट्रक्शन होती है यानी कि टिश्यूज़ की डेथ होती है और इस कंडीशन को हम फिब्रोसिस भी कहते हैं। कार्डिनल साइंस की बात करें तो कार्डिनल साइंस में फाइव कार्डिनल साइंस मौजूद हैं। सबसे पहले रॉबर है, रॉबर रेडनेस को कहते हैं क्योंकि ब्लड की सर्कुलेशन इंक्रीज़ हो जाती है, इसे हम रॉबर कहते हैं। सेकंड ट्यूमर है, ट्यूमर जब ब्लड की सर्कुलेशन इंक्रीज़ होती है तो एक्सेस प्लाज्मा और डिफेंसिव सेल्स जो हैं वो हमारे वास्कुलर कंपार्टमेंट से आके नीचे टिश्यूज़ इंटरस्टिशियल फ्लूइड्स में शामिल हो जाते हैं और जिसकी वजह से स्वेलिंग होती है और इसे हम ट्यूमर का नाम भी देते हैं, लेकिन ये वो वाला ट्यूमर नहीं है जिसे हम कैंसर कहते हैं। इसके बाद कैलर, कैलर हीट को कहते हैं, यानी कि हमारे बॉडी के अंदर जो स्पेसिफिक लोकल पॉइंट जहाँ पर inflammation होती है वहाँ पर जब वाजोडाइलेशन होती है, ब्लड की फ़्लो बढ़ जाती है, तो इस ब्लड की फ़्लो बढ़ने से ब्लड फ्लो बढ़ जाती है और हीट जो है रिलीज़ हो जाता है। इसके बाद इस सूरत हाल में पेन भी होता है जिसे हम डॉलर कहते हैं, और उस पॉइंट का, उस ऑर्गन का जो फंक्शन होता है वो इमोबिलाइज हो जाता है, यानी कि loss of function, loss of function जिसे हम फंक्शनल कहते हैं। तो ये पांच कार्डिनल साइंस हैं इन्फ्लामेशंस के, जैसे कि मैंने शुरू में बताए, इसमें रॉबर, कैलर, ट्यूमर और इसके अलावा डॉलर और लास्ट में जो फंक्शनलेजिया शामिल हैं। इसके बाद यहाँ पर फिगर में विजुअलाइज़ किया गया है। नंबर वन bacteria वगैरह आके हमारे बॉडी के स्पेसिफिक पॉइंट पे इंटर हो जाते हैं। इंटर होने के बाद जो प्लेटिलेट होते हैं वो ब्लड से रिलीज़ हो जाते हैं। मास्ट सेल आके ये bacteria मास्ट सेल, इसके अलावा जो हमारे और स्ट्रोमल सेल्स होते हैं, जो डिफेंसिव सेल होते हैं, उसको नुकसान पहुंचाते हैं और उससे केमिकल रिलीज़ होता है। वो केमिकल हमारे वाजोडाइलेशन के ऊपर उसके रिसेप्टर्स होते हैं, उस रिसेप्टर्स पर जुड़ने के बाद जो हैं वो जो हमारे सेल्स होते हैं, कैपिलरीज होती हैं और इसके अलावा जो हमारे स्मूथ मसल्स होते हैं वो मसल जो हैं डायलेट कर जाते हैं और इसके अलावा ब्लड की फ़्लो बढ़ जाती है और ब्लड जो है अपने साथ साथ मोर डिफेंसिव सेल को लेके आते हैं और इसके नतीजे में inflammation होती है। तो इंक्लूड inflammation जो ये इमीडिएट और अर्ली रिस्पॉन्स होता है इंजर्ड पार्ट में, फोकल पार्ट में, और इसके अलावा इसमें दो फेजेस शामिल है। सबसे पहले वास्कुलर फेज़ है। वास्कुलर फेज़ में यानी कि जो ब्लड वेसल होगी उस ब्लड वेसल जो स्पेसिफिक पॉइंट पर होगी, फॉर एग्जांपल अगर उंगली के ऊपर inflammation हुई है तो उंगली पर जो ब्लड कैप जो ब्लड वेसल आएगा उसकी inflammation होगी, यानी कि उसकी डायलेशन होगी, ब्लड फ्लो बढ़ेगा। ब्लड फ्लो बढ़ने के बाद ब्लड तेज़ी के साथ आएंगे, हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर बढ़ जाएगा। हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर बढ़ने के बाद वो खून हमारे इंटरस्टिशियल फ्लूइड्स में शिफ्ट हो जाएंगे और इस फेज़ को हम वास्कुलर फेज़ कहते हैं। सेलुलर फेज़ की बात करें तो सेलुलर फेज़ में जो डब्ल्यूबीसी और इसके अलावा हमारे डिफेंसिव सेल होते हैं वो माइग्रेट कर जाते हैं हमारे डर्मिस पोर्शन में और वहाँ पर जाके उस pathogen को किल करते हैं और इस फेज़ को हम सेलुलर फेज़ कहते हैं। तो वास्कुलर फेज़ को यहाँ दोबारा डिटेल से पढ़ेंगे। वास्कुलर फेज़ जो है सबसे पहले वो वोजो डायलेशन शामिल है। वाजो डायलेशन से मुराद ये है कि जो ब्लड वेसल होगी वो डायलेट हो जाएगी और ब्लड की फ़्लो बढ़ जाएगी। पोस्ट कैपिलरी वेन्यूल परमेबिलिटी के मतलब ये है कि जब वाजो डायलेशन होगी तो ये ब्लड का फ्लो बढ़ जाएगा और ब्लड के अंदर जो स्पेसिफिक यानी कि उंगली के ऊपर inflammation हो रही है तो यहाँ पर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर बढ़ जाएगा और ब्लड की फ़्लो बढ़ जाएगी। ब्लड अपने साथ प्रोटीन लेके आएंगे, एंटीबॉडीज़, मैक्रोफेजेस, मोनोसाइट्स, इस तरह तमाम डिफेंसिव सेल आएंगे। तो जो कैपिलरी साइड पर जो परमेबिलिटी होगी एंडोथेलियल सेल्स की वो श्रिंक कर जाएगी और इसे हम परमेबिलिटी कहते हैं। परमेबिलिटी के मतलब यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन होगी एंडोथेलियल सेल के ज़रिए और एक्सेस फ्लूइड जमा हो जाएगा उस इन्फेक्टेड एरिया में और इसके नतीजे में एडिमा होगा। एडिमा कहते हैं एक्सेस इंटरस्टिशियल फ्लूइड को, जो हमारे इंटरस्टिशियल फ्लूइड होते हैं जब उसकी तादाद एबनॉर्मल हो जाती है, बढ़ जाती है, इसे हम एडिमा कहते हैं। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले पेन महसूस होगा और उस स्पेसिफिक ऑर्गन का जो है फंक्शन लॉस हो जाएगा और इसके अलावा रेडनेस होगी बहुत ज़्यादा। इसे हम वास्कुलर फेज कहते हैं। सेलुलर फेज में न्यूट्रोफिल्स, मोनोसाइट्स, ये सारी चीज़ें आके इन्वॉल्व हो जाएगी और एंटीबॉडीज़ बन जाएगी। एंटीबॉडीज़ बनने के बाद फेगोसाइटोसिस का प्रोसेस होगा। फेगोसाइटोसिस की प्रोसेस में उस bacteria की डेथ हो जाएगी। तो न्यूट्रोफिल्स और मैक्रोफेजिस, मोनोसाइट्स, ये सारे फेगोसाइटोसिस करेंगे। इसके अलावा इंडोथेलियल सेल्स के बारे में भी बताया। इंडोथेलियल सेल्स जो ये श्रिंक कर जाएंगे, परमिएबल हो जाएंगे। फिब्रोब्लास्ट क्या काम करेंगे? फिब्रोब्लास्ट जो ये हीलिंग में काम करेंगे, टिश्यू रिपेयरिंग में काम करेंगे। और प्लेटिलेट्स जो है ये सेल फ्रेगमेंट्स बनाएंगे और इसके अलावा इसका और भी बहुत सारा काम है सेलुलर फेज के अंदर। तो यहाँ पर सबसे पहले मार्गिनेशन होगी, फिर माइग्रेशन होगी और उसके बाद कीमोटैक्सिस एक केमिकल सिग्नल होता है जिसकी वजह से हमारे इम्यून सेल स्टिमुलेट हो जाते हैं।
इसके बाद फेगोसाइटोसिस होगा। फेगोसाइटोसिस के बाद बाहर हमारे बॉडी से यानी कि पस फॉर्मेशन होगी। और इसके बाद यानी कि inflammation की बात करें, एक्यूट inflammation के बेनिफिट्स क्या है, हमारे जो फेगोसाइटोसिस सेल होते हैं वो बढ़ जाते हैं, इम्यून रिस्पॉन्स बढ़ जाता है, टॉक्सिन डाइल्यूट हो जाते हैं और जो और भी बहुत सारे पॉजिटिव एजेंट्स जो यानी कि bacteria और वायरस होते हैं वो किल हो जाते हैं। हार्मफुल इफेक्ट ये होता है कि हमारे टिश्यूज़ जो हैं स्वेल हो जाते हैं, पेन होता है और इसके अलावा पस की फॉर्मेशन होती है। क्रॉनिक inflammation वो inflammation होते हैं जो स्लो रिस्पॉन्स होता है और इसमें लिम्फोसाइट्स और फिब्रोब्लास्ट इन्वॉल्व होते हैं और ये सालों और महीनों तक रहता है। इसमें हेपेटाइटिस।